नमस्कार दोस्तों, स्वागत है यार एक और वीडियो के अंदर। ये जो गाड़ी आप देख रहे हो ना, ये नॉर्मल है वैसे तो, मगर अंतर आ जाता है जब आप पीछे आते हो। एग्जीक्यूटिव, भाई एग्जीक्यूटिव मॉडल है आपका venue का, और टर्बो में आती है। इसमें हज़ार सीसी का आपका टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है। ये भाई पहली बार मैं भी देख रहा हूँ उस गाड़ी को, ये फर्स्ट टाइम आई है। ये देख रहे हो सोलह इंच के पहिए, और देखते हो आप ना, मतलब फील तो सही सा दे रही है। सोलह इंच के पहियों का एड ऑन देखने को मिलता है आपको इसके अंदर। आप आते हो इंडिकेटर फेंडर पे ही दे दिया, चलो कोई दिक्कत नहीं है। इसका इंजन ना 120 bhp की पावर देता है आपको, एंड एग्जीक्यूटिव की ब्रांडिंग, venue की ब्रांडिंग, और ये टर्बो है, हज़ार सीसी का इंजन है टर्बो के अंदर। वाइपर आ गया, डिफॉगर देखने को मिलता है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिलता है। एक आध चीज़ कटौती करेगी कंपनी, क्या करेगी, कैमरा नहीं डाला, देख रहे हो। और कीमत बहुत अच्छी है, 9.99 lakhs अप्रोक्सीमेटली आपकी 10 लाख रुपए एक शोरूम कॉस्ट करती है। भाई 10 लाख रुपए में तो कुछ भी नहीं आ रहा। ये टर्बो इंजन भी दे रही है आपको, इसका पहिया भी आपको बड़ा वाला 16 इंच का देखने में मिल रहा है, तो एक फील पूरा देती है। नई गाड़ी है, रिसेंटली लॉन्च है, थोड़ी सी गंदी हो रही है, माइंड मत करना। बात करते हैं पूरी फ्रंट में बड़ी सी hyundai की सिग्नेचर ग्रिल जो venue में आपको देखने को मिलती है। इसके अंदर इसके अंदर आपको एलईडी डीआरएल और एलईडी प्रोजेक्टर देखने को नहीं मिलता। फॉग लैम्प तो वैसे ही नहीं आता है venue के अंदर आजकल। इंडिकेटर ऊपर हैलोजन है, कोई डीआरएल नहीं है, क्रोम की पूरी पट्टी, हाई बीम लो बीम इसी के अंदर देखने को मिलता है। फ्रंट में कोई कैमरा नहीं है, कोई भी एडास नहीं है। एडास आपको venue में लेवल वन देखने को मिलता है सिर्फ टॉप मॉडल के अंदर, एस एक्स ऑप्शनल के अंदर। यहाँ पे आप देख रहे हो नीचे स्किड प्लेट सैटिन में देखने को मिलती है। बिल्कुल नया मॉडल है, मतलब आज तक ना एस ऑप्शनल से आपका लेके एक तरह का वही है, मतलब एग्जीक्यूटिव है ये आपका, और टर्बो के अंदर आ रही है गाड़ी, बढ़िया है। सी एट का सिक्योर ड्राइव, सोलह इंच का पहिया, फ्रंट में आता है डिस्क, पांच नट, हब कैप पे hyundai का लोगो। और पीछे की बात करता हूँ तो पीछे आपको देती है भाई ये ड्रम ब्रेक, देख रहे हो। ये स्टाइल्ड व्हील है, ये एलॉय व्हील नहीं है, ये देख लो ऐसे करके ना, ऐसे बजा के देखते हो तो आपको मतलब ये बजते भी हैं। ये ये क्या चीज़ है भाई, स्टाइल्ड व्हील बोलते हैं इनको, एलॉय व्हील नहीं होते। और सेक्शन की बात करता हूँ मैं तो देख लो 215 60 आर सोलह, ठीक है, 16 इंच का बड़ा वाला पहिया। मैंने जब venue खरीदी उसमें 15 इंच का पहिया था, वो venue s optional थी, पेट्रोल नॉर्मल 1200 सीसी का आपको उसके अंदर नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है। ये जो गाड़ी है ये टर्बो है, हज़ार सीसी, थ्री सिलेंडर इंजन है इसके अंदर, 118 bhp कुछ की पावर देती है, 172 न्यूटन मीटर का टॉर्क देती है। ये देख लो, कैमरा नहीं दिया, देखो कैमरे की कटौती कर दी, अंदर टच स्क्रीन तो दे दी है मगर कैमरा नहीं दिया। टच स्क्रीन देख लो और ये सामने, ठीक है, कैमरा नहीं है। तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट देखने को मिलता है। डिग्गी में पार्सल ट्रे भी नहीं डाली है।
venue s optional खरीदी मैंने भाई, उसके अंदर पार्सल ट्रे डल के आई, उसमें कैमरा लग के आया और उसके अंदर आपकी LED connected LED tail lamp थे। इसमें एलईडी कनेक्टेड टेल लैम्प भी नहीं है। हैलोजन बल्ब इधर है, हैलोजन बल्ब इधर है, ये पूरी कनेक्टेड नहीं है, रिफ्लेक्टर है। मतलब आप देखते हो ना, दिस इज ओनली रिफ्लेक्टर, मगर इसमें वाइपर का एड ऑन हो गया। मेरी गाड़ी में venue के अंदर वाइपर नहीं है पीछे, और उसका इंजन बेकार वाला है, मतलब उसमें दम नहीं है यार। वो बारह सीसी का नेचुरल एस्पिरेटेड है, ये टर्बो इंजन है आपका। क्या लुक चेक कर रहे हो, बढ़िया लग रही है ना देखने के अंदर। एक बार भाई गाड़ी का मैं आपका हुड ओपन कर देता हूँ। यहाँ से होता है हुड ओपन, यहाँ से होती है पेट्रोल की टंकी ओपन आपकी, ठीक है। इंजन का खेल है भाई, पावरफुल गाड़ी, दस लाख रुपए एक शोरूम में पड़ रही है आपको ये, है ना। ये देख लो, यहाँ पे आपको डैम्पिंग वैम्पिंग लग के कुछ भी नहीं आती। टर्बो जीडीआई मोटर एग्जीक्यूटिव है भाई, टर्बो जीडीआई एक सौ अठारह B H P, one seventy two newton metre का टॉर्क। बैटरी ये रही, फ्यूज बॉक्स यहाँ पर है, एयर इंटेक सिस्टम ये रहा, और बैटरी है इसकी डेलकर की, ये चेक कर सकते हो, डेलकर की बैटरी है। एबीएस फ्लैशिंग पीछे है, सही है, कूलेंट वूलेंट ओके रिपोर्ट है। ये जो कलर है ना भाई, ये शायद से स्टार डस्ट है, इस कलर का नाम होता है भाई स्टार डस्ट कहते हैं इसको। यहाँ पे दिखा दिए, सोलह इंच के पहिए वही हो गए, ठीक है। इधर देख लो, पेट्रोल की टंकी ये रही है आपकी, यहाँ डलता है पेट्रोल इसके अंदर, ओके रिपोर्ट है। साइड प्रोफाइल पे चेक करते हो, सनरूफ वगैरह देखने को कुछ भी नहीं मिलती। स्टाइल्ड व्हील आ गए, डोर्स पे क्लैडिंग लग रही है आपकी, डोर भी बॉडी कलर है ऊपर, सैटिन सिल्वर कलर की रूफ रेल्स देखने को मिलती हैं, शार्क फिन एंटेना देखने को मिलता है। यार 9.99 लैक्स मतलब क्या ही बोलूँ मैं, आप देख रहे हो फील तो बहुत प्रॉपर दे रही है ना, लग रही है भाई गाड़ी, मतलब जम रही है ये। अगर भाई आप एस ऑप्शनल में नहीं जाना चाहते ना पेट्रोल के, आप इसको कंसीडर कर लो। पावरफुल इंजन मिल रहा है आपको, कैमरा नहीं है, एलईडी वेलईडी आपको पूरी टेल लैम्प वगैरह देखने को नहीं मिलती, मगर एग्जीक्यूटिव गाड़ी देखने को मिलती है आपको इसके अंदर। पीछे की तरफ आप चेक करते हो, बैक करोगे यहाँ लाइट जलती है, और रिवर्स के अंदर आपको दो पार्किंग सेंसर मिलते हैं, स्किड प्लेट वगैरह रही, कैमरा हटा दिया, कटौती कर दी, मतलब hyundai नहीं है तो मैं बोलूँगा इसके अंदर। आ जाओ भाई एक बार अंदर बैठ के बात करूँ क्या चीज़ है। साउंड की भी बात कर रहे हो ना भाई, ये देख लो यहाँ पे ट्विटर है, यहाँ पे आपका भाई इसके अंदर चेक कर सकते हो आप। तो दिस इज स्पीकर, और पीछे की बात करता हूँ मैं तो आपको पीछे भी स्पीकर। तो साउंड तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। गाड़ी में छः गियर मिलते हैं आपको, सिक्स गियर हैं आपके, लेदर रैप्ड कुछ भी नहीं है। अंदर बैठते हैं एक बार, चाबी मेरे पास ये रही, चाबी भी यार वैसा ही सिस्टम है, कॉस्ट कटिंग वाला थोड़ा सा। एक चाबी वैसी मिल जाती है आपको रिमोट वाली, इससे लॉक लॉक वॉक पूरा काम करता है। ऐसे देखो बैठता हूँ अंदर, ये देखना, ये लॉक, ये अनलॉक, और इससे डिग्गी ओपन हो जाती है आपकी, ठीक है। चाबी एक वैसी है आपकी घटिया सी जो आती है। आप भाई चाबी को लगाते हैं यहाँ पे, क्लच को दबा दिया, ये हो गई गाड़ी स्टार्ट। पहिया करता हूँ सीधा, स्टीयरिंग सीधा कर दिया। छह गियर एक रिवर्स, because ये टर्बो इंजन है, उठ के गियर डलता है रिवर्स का, मगर पीछे कैमरा ही नहीं है, कैमरा आपको अलग से डलवाना पड़ेगा। तो यार ये कैमरा तो दे देना चाहिए था जब टच स्क्रीन भी दे रहे हो तो म्यूजिक सिस्टम भी छह वाला कर दिया स्पीकर के साथ बात ट्विटर, तो भाई कैमरा देने में क्या जा रहा था, कैमरा एक आ जाता तो कोई दिक्कत नहीं थी। और रियर में वाइपर दे दिया है, ये चेक कर लो रियर वाइपर, तो वाइपर भी पीछे आ रहा है, तो वाइपर कंट्रोल वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर। यहाँ पे गाइस आपको चेक कर पाते हैं ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स भी देखने को मिलते हैं। स्टीयरिंग की बात कर रहे हो, भरा भरा स्टीयरिंग व्हील लग रहा है इसका मतलब। यहाँ पे भाई आपको इसके अंदर क्रूज कंट्रोल का भी एडिशन देखने को मिलता है। एस ऑप्शनल जो मैंने खरीदी है गाड़ी, उसमें लंबा सा बटन है, यहाँ पे एक बटन नहीं है, ये लंबा सा है, एमआईडी कंट्रोल हो पाता है। तो भाई इसमें क्रूज कंट्रोल वगैरह भी सब चीज़ देखने को मिलती है आपको। टीपीएमएस आ रहा है इसके अंदर आपका, ऐसे चेक कर लो। टीपीएमएस को नीचे नीचे करना है, ऐसे करके नीचे कर लो। सिंस रिफ्यूलिंग क्या माइलेज है भाई, थोड़ा माइलेज कम रहता है, मगर गाड़ी में ना पावर है, भगती तगड़ी है और थोड़ा वाइब्रेशन भी है, क्योंकि थ्री सिलेंडर इंजन है, थोड़ा वाइब्रेट करता है। टेलीफोनिक और मीडिया कंट्रोल यहाँ पे, एमआईडी कंट्रोल और क्रूज कंट्रोल के बटन ये रहा है। हेडलाइट कंट्रोल आपको यहाँ देखने को मिलता है इसके अंदर। आप बात करते हो ओआरवीएम इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है, मगर इलेक्ट्रॉनिक फोल्डिंग नहीं है, हाथ से ही बंद करने पड़ेंगे आपको। Auto down for the driver, auto up for the driver, बाकी सब नॉर्मल देखने को मिलती है। हार्ड प्लास्टिक, हार्ड प्लास्टिक वगैरह सब चीज़ यहाँ पे देखते हो। आइडल इग्निशन स्टार्ट स्टॉप रहा, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ रहा, हेडलाइट लेवल है दे रहा, एसी के वेंट देखो ऐसे करके हैं, पूरे प्लास्टिक के हैं, फील ठीक है। यहाँ पे आपको भाई manual inside rear view mirror, कोई लैंप नहीं है, कोई सनग्लास होल्डर कुछ नहीं है। माइक्रोफोन का प्लेसमेंट यहाँ पर है, बहुत हार्ड क्वालिटी है। यहाँ पे आपको टिकट होल्डर देखने को नहीं मिलता, इधर आपको मिरर देखने को मिलता है इसके अंदर। यहाँ की आप बात करते हो तो you can see भाई ये आपका पूरा पैनल है for the AC, manual AC है इसके अंदर। बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दे रहा है, यूएसबी ये रहा है आपको भाई, USB C type power charging ये रहा। ऐसे करके खोलते हो, कूल्ड नहीं मिलता ग्लव बॉक्स, venue एनलाइन पुस्तिका पुस्तिका फर्स्ट एड की किट वगैरह रखी हुई है, ऐसे करके कर दो बंद। फैब्रिक की सीट्स, दो कप होल्डर, थोड़ी बहुत जगह यहाँ पर, छह गियर हैं, एक रिवर्स है, लेदर रैप्ड नहीं है, ये भी आपका लेदर रैप्ड नहीं है। और स्टीयरिंग की बात करता हूं मैं तो सिर्फ टिल्ट मिलता है, टेलीस्कोपिक इसमें नहीं मिलता। छोटा सा आर्मरेस्ट है अंदर, थोड़ी बहुत जगह है इसके, स्लाइडिंग आर्मरेस्ट नहीं आता, नॉर्मल आर्मरेस्ट है, कोई स्लाइडिंग नहीं है। गाड़ी में सिक्स एयर बैग से लोडेड है भाई, चौबीस का प्रोडक्शन मॉडल है गाड़ी यार, मतलब है बढ़िया है तो भाई गाड़ी तगड़ी मेरे ख्याल में अरे बिकेगा मॉडल, because भाई आपको पावर का पूरा पूरा एहसास मिल रहा है। रियर में आपको वाइपर वगैरह भी देखने को मिल रहा है, डिफॉगर भी आ रहा है, तो भाई कुछ तो चीज़ है ना कंपनी ने सोच के ही बनाई है, ऑब्वियस सी बात है। आओ एक बार अंदर बैठता हूँ मैं, तो इधर बैठते हैं भाई। थोड़ा सा भाई venue में शिकायत क्या रहती है कि पीछे इसमें नी रूम इतना अच्छा नहीं है, नी रूम में ना मतलब फील नहीं आता। लैंप हैलोजन पीला बीच में मिलता है, तो एसी के वेंट यहाँ पर आ गए, यहाँ से बंद कर दो हवा, यहाँ से खोल दो, ऐसे करके ऑन ऑफ कर सकते हो उसको, एसी को यहीं से काम करता है ऐसे। नीचे दो यूएसबी सी मिल जाते हैं आपको, आइसोफिक्स स्टाइल सीट की माउंटिंग, बीच में आपको आर्मरेस्ट इसमें नहीं मिलता, तीनों adjustable headrest and grab handle वगैरह अपने आप ऊपर चले जाते हैं ऐसे करके। देख लो क्रोम सैटिन का टच, हार्ड प्लास्टिक पूरा भर रहा है इसके अंदर। और तीनों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट, पीछे पार्सल ट्रे भी नहीं है, इसकी भी कॉस्ट कटिंग कर दी कंपनी ने। तो भाई मॉडल सही है, मतलब हेडरूम वगैरह भी अच्छा है इसके अंदर। एयरबैग की ब्रांडिंग भी आपको यहाँ देखने को मिलती है। उतरते हैं भाई एक बार गाड़ी से, Venue is a good car I would say and जिस प्राइस पे लॉन्च हुआ ना ये मॉडल executive मॉडल venue का you can check executive की ब्रांडिंग लग रही है गाड़ी, बढ़िया झटका, रोला सब दे रही है वाइपर वगैरह से लोडेड कैसी लगी भाई ये वीडियो? हो सकता है यूट्यूब पे पहली बार देख रहे हो मेरे चैनल पे तो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, बहुत मेहनत लगती है। गर्मी बहुत पड़ रही है, थोड़ी पैर में भी लग रही है तो फिर भी मैं कर रहा हूँ भाई आप लोग के लिए। मिलते हैं भाई अगले वीडियो के अंदर।